नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Live. मैं हूं अभिषेक मिश्रा। कल Bihar के पूर्व डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी ने एक ट्वीट कर Bihar की राजनीति में भूचाल ला दिया। दरअसल पूर्व डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी ने बकायदा एक नंबर जारी किया, एक नंबर को सार्वजनिक किया और ये कहा कि इसी नंबर से रांची से राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव एनडीए के विधायकों को फ़ोन कर रहे हैं, उनको मंत्री पद का लालच दे रहे हैं। और जब मैंने इस नंबर पर फ़ोन किया तो सीधे लालू प्रसाद यादव से बात हुई। मैंने कहा कि आप गंदी राजनीति कर रहे हैं और आप इसमें कभी भी सफल नहीं हो पाएंगे। लालू प्रसाद यादव पर जेल मैनुअल के उल्लंघन के आरोप पहले भी लगते रहे हैं और ख़ासकर Bihar सरकार में मंत्री रहे या पूर्व मंत्री हैं, जेडीयू के कद्दावर नेता हैं, मुखर प्रवक्ता हैं Neeraj कुमार, वो लगातार लालू प्रसाद यादव पर हमलावर रहे हैं। तो उन्होंने हमला बोला है पैच, उन्होंने हमला बोला है राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव पर और लिखा है अपने एक ट्वीट में कि क्या कुर्सी के लिए बेटे को अपने बुजुर्ग पिता की ऐसी घिनौनी सियासत पर शर्म नहीं आती? अगर बेटे में थोड़ी सी भी नैतिकता है तो राजनीति से पहले अपने परिवार से इस्तीफा दे देना चाहिए, यानी कि अपने परिवार से नाता तोड़ लेना चाहिए। अपने एक दूसरे ट्वीट में Neeraj कुमार ने लिखा है कि लालू प्रसाद यादव के जवाब दें तेजस्वी यादव कि क्या अपने 420 पिता लालू प्रसाद यादव के निर्देशन में क्या अनैतिक सियासी साजिश रच रहे हैं? सजा याफ्ता सियासी माफिया लालू प्रसाद के साथ और कितने गुंडों को एनडीए विधायकों के पीछे छोड़ा गया है? तो दरअसल देखिए, जिस तरह का गणित है और जिस तरह से Bihar में चुनाव के नतीजे आए हैं और संख्या बल जिस तरह का है, बहुत कम अंतर है महागठबंधन के पास जो सीटें हैं उस उसमें और एनडीए के पास जो सीटें हैं उसमें, और इस अंतर की वजह से ये कयास पहले भी लगते रहे हैं, ये अंदेशा पहले भी जताया जाता रहा है कि जोड़ तोड़ की कोशिश होगी और दोनों तरफ से होगी। एनडीए को लेकर ये कयास लगाए गए, एनडीए को लेकर ये खबरें आती रही अंदर खाने से कि कांग्रेस को तोड़ने की कोशिश हो रही है ताकि संख्या बल को और मजबूत किया जा सके। और दूसरी तरफ महागठबंधन को लेकर ये खबर अब आ गई कि लालू प्रसाद यादव खुद ही इस मुहिम में जुटे हुए हैं, जैसा कि सुशील कुमार मोदी ने आरोप लगाया है। तो उस आरोप पर जेडीयू के जो नेता हैं, कद्दावर नेता हैं, पूर्व मंत्री हैं Neeraj कुमार ने हमला बोला है तेजस्वी यादव पर और ये कहा है कि आपको तो अपने परिवार से ही नाता तोड़ लेना चाहिए जब इस तरह के अनैतिक काम में लालू लिप्त हैं। तो बड़ी खबर Bihar के सियासी गलियारों से, कल सुशील मोदी ने जो ट्वीट किया उस पर रिएक्शन जेडीयू के नेता अजय, माफ़ कीजिएगा, Neeraj कुमार का, और इससे Bihar की राजनीति और गरमाने वाली है, ये बिल्कुल तय है। तो इस पूरी खबर में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।